आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। यदि a बराबर एक आव्यूह दिया है एक एक माइनस एक दो ज़ीरो तीन तीन माइनस एक दो और b दिया है एक तीन ज़ीरो दो माइनस एक चार तथा c आव्यूह हमें दिया हुआ है एक दो तीन माइनस चार दो ज़ीरो माइनस दो एक, तो a गुणा बी सी और ए बी गुणा सी ज्ञात कीजिए और दिखलाइए कि ए बी गुणा सी बराबर नहीं है, बराबर है ए गुणा बी सी के। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, जो हमें निकालना है ये पहले हमें जैसे ए की गुणा करनी है हमें बी सी से, तो पहले हमें बी सी निकालना पड़ेगा, फिर हम उसकी ए में गुणा करेंगे। तो पहले हम बी गुणा सी निकालते हैं। तो बी आव्यूह यहाँ पर हमें क्या दिया गया है, एक जीरो माइनस एक तीन दो और चार, ठीक है। और इसकी हमें गुणा करनी है सी से, तो सी हमें यहाँ पर क्या दिया गया है, एक दो तीन माइनस चार दो जीरो माइनस दो और एक, ठीक है। तो बी और सी की गुणा जब होगी तो कैसे होगी, देखिए ये कुछ इस तरह से होगी। देखिए पहली पंक्ति की पहले स्तंभ के साथ गुणा, फिर पहली ही पंक्ति की दूसरे स्तंभ के साथ गुणा, फिर पहली पंक्ति की तीसरे स्तंभ के साथ गुणा और फिर पहली पंक्ति की चौथे स्तंभ के साथ गुणा। तो देखिए एक की एक में होगी तो कितना हो जाएगा, एक ही कम एक, फिर तीन की दो में होगी तो तीन दूनी छः, फिर इसी तरह से इसमें करेंगे तो दो एकम दो और तीन जीरो जीरो, फिर तीन एकम तीन और तीन दूनी माइनस का छः, फिर चार एकम माइनस के चार और तीन एकम प्लस का तीन, ये आ जाएगा। फिर इसी तरह से दूसरी पंक्ति की पहले स्तंभ के साथ, फिर दूसरे स्तंभ के साथ, फिर तीसरे स्तंभ के साथ, फिर चौथे स्तंभ के साथ, तो कितना आएगा, जीरो प्लस दो दूनी चार, फिर यह आएगा दो जीरो जीरो प्लस दो जीरो जीरो, फिर यहाँ कितना आएगा जीरो तीन जीरो जीरो और दो दूनी माइनस का चार, और यहाँ आएगा जीरो और दो एकम प्लस का दो। तो अब इसके बाद तीसरी पंक्ति की पहले स्तंभ के साथ, फिर दूसरे के साथ, फिर तीसरे, फिर चौथे, इस तरह से गुणा होती है ये। तो माइनस एक की एक में होगी माइनस एक, फिर चार दूनी आठ, और यहाँ से हो जाएगी माइनस के दो एकम दो, और फिर क्या आएगा प्लस का जीरो, फिर माइनस के तीन और चार दूनी माइनस का आठ, और यहाँ आ जाएगा देखिए माइनस माइनस चार एकम चार और चार एकम प्लस के चार, ठीक है, ये आ जाएगा। तो ये हमारा जो बीसी आव्यूह आया है ये क्या आया है, देखिए ये आ गया हमारा छः और एक सात, दो माइनस का तीन और चार में से तीन गया एक, और यहाँ आया चार जीरो माइनस के चार दो आठ में से एक गया सात, माइनस का दो, और ये आया आपका माइनस का ग्यारह, और यहाँ कितना आया है? चार और चार आठ हो गया, ठीक है। तो ये तो आ गया हमारा बी सी। अब हम क्या निकालेंगे? अब हम ए गुणा में बी सी निकालेंगे। तो इसका मतलब ये है कि ए गुणा में बी सी, ठीक है। तो इसका मतलब अब ए आव्यूह हमारे पास यहाँ क्या दिया हुआ है? ए आव्यूह दिया है एक दो तीन, इसको मैं लिख देता हूँ एक दो तीन, ठीक है, और एक जीरो माइनस एक, एक जीरो माइनस एक, ठीक है, और क्या है माइनस एक तीन दो, माइनस एक तीन और दो, और इसकी फिर हमें किससे गुणा करनी है? इसकी हमें गुणा करनी है सात चार सात दो जीरो माइनस दो माइनस तीन माइनस चार माइनस ग्यारह माइनस एक दो आठ से। तो अब इनकी गुणा करेंगे तो देखिए कैसे होगी गुणा। वही नियम है गुणा का कि पहली पंक्ति की पहले स्तंभ के साथ, फिर दूसरे स्तंभ के साथ, है ना, फिर तीसरे स्तंभ के साथ और फिर चौथे स्तंभ के साथ। तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका यहाँ से आएगा देखिए सात एकम सात, फिर चार एकम चार और माइनस के सात एकम सात। फिर यहाँ कितना आएगा सात दूनी दो एकम दो और जीरो और माइनस माइनस प्लस के दो। फिर ये कितना आएगा एक तिया तीन, यानी कि माइनस का तीन और माइनस का चार और प्लस का ग्यारह, ठीक है। और ये मैं हटा देता हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा बढ़ा जाएगा अभी यहाँ से। तो ये कितना आ जाएगा, ये आपका यहाँ से आएगा देखिए माइनस का ग्यारह, और उसके बाद फिर चौथी स्तंभ के साथ करेंगे तो प्लस का एक, माइनस का एक और प्लस का दो एकम दो और माइनस का आठ एकम आठ, ये आएगा, ठीक है। और इसी तरह से फिर इस पूरे की इस तरह से करेंगे गुणा तो कितना आएगा दो सत्ते चौदह, चार जीरो जीरो, सात तिया इक्कीस, और यहाँ आएगा देखिए दो दूनी चार, जीरो और तीन दूनी छः, फिर यहाँ आएगा दो तिया माइनस के छः, जीरो, और उसके बाद तीन की किस में होएगी ग्यारह में, तो कितना आ जाएगा ग्यारह तिया तैंतीस। फिर इसी की इसके साथ होगी तो माइनस के दो एकम दो, फिर प्लस का जीरो और तीन अट्ठे चौबीस, ठीक है। फिर इसी की कैसे होगी, तीन चारों स्तंभों के साथ होगी तो सात तिया इक्कीस, चार एकम माइनस के चार और सात दूनी चौदह, ठीक है। फिर इसी की इसमें होगी तो तीन दूनी छः, जीरो और दो दूनी चार, और इसी की फिर ऐसे होगी तो कितना आएगा तीन तिया माइनस के नौ प्लस के चार और दो ग्यारह दूनी बाईस। फिर इसी की ऐसे होगी तो कितना आएगा? माइनस का तीन, माइनस का दो और दो अट्ठे सोलह, ये आ जाएगा। तो यहाँ से हमारा ए गुणा में बी सी ये कितना आ गया? ये हमारा बराबर आ गया, देखिए सात से सात कट जाएगा तो ये आ गया चार और ये आ गया दो और दो चार और ये है ग्यारह ग्यारह में से सात गए चार और दो और एक तीन, बल्कि ये हो जाएगा आठ और एक नौ नौ में से दो गया तो माइनस का सात, ठीक है। और चौदह और इक्कीस कितना हो जाएगा? चार और एक पाँच, दो और एक तीन, पैंतीस, चार और छः में माइनस का दो और तैंतीस में और छः माइनस का उनतालीस और चौबीस में से दो गया बाईस और ये कितना आएगा? इक्कीस, चार और चौदह तो ये चौदह में से चार गए दस दस और एक इक्कीस, इकतीस, ठीक है, छः और चार दो आ जाएगा, नौ, बाईस और नौ, इकतीस इकतीस में से चार गए तो ये आ जाएगा आपका सत्ताईस और वो भी माइनस का, ठीक है। और यहाँ देखिए कितना आएगा, सोलह में से पाँच जाएँगे तो ग्यारह, तो ये आ गया आव्यूह आपका। इसको हम मान लेते हैं समीकरण एक। अब हमें क्या निकालना है, इसके बाद हमें निकालना है ए बी और फिर उसकी सी में गुणा। तो पहले ए और बी की गुणा निकाल लेते हैं। तो ए गुणा बी, इसको मैं लिख लेता हूँ। तो देखिए मैंने आपको गुणा करके दिखाया है बी सी का, तो उसी तरह से हम ए बी का भी गुणा कर लेंगे। तो देखिए ए बी का भी मैं गुणा कर लेता हूँ। अब वो कितना आएगा, तो देखिए ए गुणा बी कितना आ जाएगा, ये मैंने यहाँ पे लिखा है, एक और एक आ जाएगा ये आपका दो, और तीन और दो पाँच में से चार गया एक, और ये हो गया तीन में से दो गया तो माइनस का एक, बारह और छः अट्ठारह, और ये कितना हो जाएगा, तीन में से दो जाएगा तो एक, और ये हो जाएगा देखिए नौ में से दो गया तो सात और आठ पंद्रह हो जाएगा ये, ठीक है। अब हम निकालेंगे ए बी सी यानी कि ए बी गुणा में सी, जो हमें आर एच एस दिया था। तो अब देखिए ये कितना आ जाएगा, यहाँ पर ये है दो माइनस एक एक, और ये है एक अट्ठारह और पंद्रह, ठीक है। अब इनकी हम आपस में गुणा करते हैं। तो देखिए गुणा कैसे होगी, गुणा करके आपका ये यहाँ पर आ जाएगा, ये देखिए दो की पहले पहली पंक्ति की पहले स्तंभ के साथ, तो दो एकम दो, ठीक है, और फिर प्लस दो एकम दो, ये आ जाएगा। फिर इसी की इसके साथ में होगी तो दो दूनी चार और फिर प्लस जीरो, फिर इसी की ऐसे होगी तो दो तिया छः और माइनस का दो एकम दो, फिर इसी की ऐसे होगी तो दो चौक आठ और प्लस का एक, ठीक है। फिर इसी की ऐसे होगी तो माइनस का एक एकम एक और अट्ठारह दूनी छत्तीस। फिर इसी की ऐसे होगी तो दो एकम माइनस का दो और ये हो गया प्लस का ज़ीरो। फिर इसी की ऐसे होगी तो तीन एकम माइनस का तीन और अठारह दूनी माइनस के छत्तीस। फिर इसी की ऐसे होगी तो माइनस एक चार एकम चार और अट्ठारह एकम अट्ठारह, ठीक है। और यहाँ से कितना आएगा, एक एकम एक और प्लस एक पंद्रह दूनी तीस, ठीक है। और इसी की फिर ऐसे होगी तो कितना आएगा, दो एकम दो और ये हो जाएगा ज़ीरो। और फिर इसी की ही ऐसे होगी तो तीन एकम तीन और पंद्रह की माइनस दो में होगी तो माइनस के तीस, ठीक है। फिर उसके बाद इसी की ही ऐसे होगी तो एक चौक माइनस के चार और पंद्रह एकम प्लस के पंद्रह, तो ये कितना आ जाएगा यहाँ से, ये देखिए ये आपका एक आव्यूह आ जाएगा जिसके अवयव चार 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 माइनस के सात और छत्तीस में एक जाएगा पैंतीस माइनस का दो, छत्तीस और तीन माइनस का उनतालीस और अट्ठारह और चार बाईस और ये आ जाएगा तीस और एक इकतीस और दो और तीस में से तीन जाएगा तो माइनस का सत्ताईस और पंद्रह में से चार जाएगा तो ग्यारह। और देखिए जो हमारा ये आव्यूह आया था ए डॉट बी सी, ये भी हमारा यही आया था, तो इसको हम समीकरण दो मान लेंगे। अब हम ये हमारा क्या आया है, ये हमारा ए बी गुणा में सी आया है, तो हम एक व दो की क्या कर देंगे, तुलना कर देंगे। तो एक व दो की तुलना से, इन दोनों की तुलना से क्या आ जाएगा कि देखिए ये हमारा हमने इसमें क्या निकाला था, ए डॉट बी सी, यानी कि ए डॉट बी सी, ठीक है। हमें दिखलाना यही तो था, यही तो दिखलाना है कि ए डॉट बी सी बराबर है ए बी डॉट सी के, तो ए डॉट बी सी बराबर है ए बी डॉट सी के, यही हमें सिद्ध करना था। तो इस तरह से हम सिद्ध कर देंगे, ठीक है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।